तो गाइज कंटिन्यू करेंगे। अभी लाइव सेशन में आपके कुछ क्वेश्चंस नहीं हो पाए थे, कुछ इशू आ रहा था टेक्निकल, सो अपन कंटिन्यू करने वाले हैं। 80 क्वेश्चन पे अपन थे, 80 नंबर क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन पढ़िए और फटाफट आप लोग इसका आंसर करिए। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, ठीक है, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। रेडिएशन, इंटरफेक्शन एंड रिफ्लेक्शन, हमारे पास तीन चीज़ें हैं। एक कहाँ, एक टेक्निक कहाँ यूज होती है? कंपास सर्वेइंग टेक्निक है, चैन सर्वेइंग टेक्निक है, लेवलिंग टेक्निक है, प्लेन टेबल सर्वेइंग टेक्निक है। आपको ये चीज़ें पता होगी कि जो प्लेन टेबल सर्वेइंग के अंदर टेक्निक यूज होती है, आपका रेडिएशन टेक्निक होता है, इंटरफेक्शन होता है, रिफ्लेक्शन होता है और ट्रेवर्सिंग होता है। सो आपका डी नंबर करेक्ट आंसर होगा। ये जो चारों के चारों टेक्निक होती हैं ये आपके प्लेन टेबल सर्वेइंग के अंदर यूज होती है। तो 80 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा डी नंबर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, a series of closely spaced contour lines represent. जो क्लोजली स्पेस्ड कंटूर लाइन की सीरीज होती है वो क्या रिप्रेजेंट करती है? आपको पता है जो कंटूर लाइन होता है इक्वल एलिवेशन वाले पॉइंट को मिलाने वाली जो लाइन होती है वो कंटूर लाइन कहलाती है। अब क्लोजली पास पास में बहुत सारे कंटूर है तो उसको मिलाने वाली जो लाइन होती है that is वो क्या रिप्रेजेंट करती है? स्टीप स्लोप को रिप्रेजेंट करती है। मान लीजिए इक्वल स्पेस है तो आपको यूनिफॉर्म स्लोप कह सकते थे, लेकिन यहाँ पास क्या है कि जो अपने पास कंटूर्स है बहुत ही क्लोज क्लोज पास पास में है तो फिर स्टीप स्लोप को रिप्रेजेंट करती है। खास बात यह है कंटूर लाइन के बारे में कि, कि एक दूसरे को आपस में इंटरफेक्ट बिल्कुल भी नहीं करती है, केवल in case of over hanging cliff, जो आपका ओवर हैंगिंग क्लिफ होता है, over hanging cliff, over hanging cliff के केस में केवल एक दूसरे को इंटरफेक्ट करती है, अदरवाइज इंटरफेक्ट नहीं करती है। ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, the number of satellite involve in the orbit for GPS survey technique. GPS क्या होता है? ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम होता है। तो ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम के अंदर जो टोटल नंबर ऑफ ऑर्बिट होते हैं, नंबर ऑफ सैटेलाइट होते हैं ऑर्बिट के अंदर, ऑर्बिट के नियरेस्ट कितने होते हैं? 24 सैटेलाइट होते हैं, 24 सैटेलाइट होते हैं। जीपीएस का फुल फॉर्म पूछे तो ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम होता है। अच्छा सवाल पूछे कि जो जीपीएस प्रोवाइड करता है फुल कवरेज, तो मिनिमम कितने नंबर ऑफ सिग्नल की रिक्वायरमेंट होती है, है ना। कंप्लीट सिग्नल चाहिए, कंप्लीट कवरेज चाहिए, तो कितने नंबर ऑफ सैटेलाइट की रिक्वायरमेंट होती है? 4, कम से कम 4 सैटेलाइट होना चाहिए, ठीक है। Minimum GPS provide full coverage with signal from minimum 4 satellite available, 4 satellite available रहेंगे तो प्रॉपर कवरेज मिलेगा। अगला क्वेश्चन पढ़ के आपको रिस्पॉन्स करना है प्रॉपर तरीके से। The toughness index is defined as the ratio of, toughness index किसके रेशियो को रिप्रेजेंट करता है? जो टफनेस इंडेक्स होता है वी रिप्रेजेंटेड ए हम I T, I T बराबर क्या होता है? Plasticity index upon flow index होता है, plasticity index upon flow index होता है। और इसकी जो वैल्यू होती है 0 से 3 के बीच में होती है मोस्ट ऑफ द सॉइल की। तो टफनेस इंडेक्स जो रिप्रेजेंट करता है plasticity index to flow index, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर होगा।
Plasticity index to flow index होता है। इसकी जो वैल्यू होती है जीरो से तीन के बीच में होती है। इसकी वैल्यू क्या होती है, जीरो से तीन के बीच में होती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखना है। जो प्लास्टिसिटी इंडेक्स होता है आपका होता है liquid limit minus plastic limit. क्या होता है, liquid limit minus plastic limit होता है। ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। जितने भी इंडेक्सेस है प्रॉपर सबको रिवाइज करके एग्जाम में जाना है। क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पे है। Water content of a soil sample is the difference of the weight of the given sample at the given temperature and the weight determined after drying for 24 hour at temperature range. देखो हमें क्या क्वेश्चन पूछा हुआ, वाटर कंटेंट डिटर्मिनेशन पे क्वेश्चन आया हुआ है। तो वाटर कंटेंट डिटर्मिनेशन का भैया हमारे पास सॉइल सैंपल था, ये हमारे पास सॉइल का ढेर है, ठीक है, ग्राउंड सरफेस के ऊपर। इस सॉइल सैंपल में कुछ ना कुछ इसमें इसका वेट होगा, आपने वेट वन ले लिया, ठीक है, डब्लू वन। अब इसको आपने ट्वेंटी फोर आवर के लिए क्या किया, ड्राई कर दिया। सुखाने के बाद आप ये देखते हैं भैया टेम्परेचर में कितनी कमी आ रही है, टेम्परेचर में मतलब उसके वेट में कितनी कमी आ रही है, तो डब्लू टू हो जाएगा, डब्लू टू हो जाएगा। फिर आप वाटर कंटेंट निकालते हैं, दोनों को माइनस करके with respect to previous weight. आप ये बताइए टेम्परेचर कितना कितना रेंज वेरी करता है। इसमें जनरली इसका आंसर होता है एक सौ पाँच से एक सौ दस डिग्री सेल्सियस। ये डिपेंड करता है किस टाइप के सॉइल की आप बात कर रहे हो, किस टाइप की सॉइल की आप बात कर रहे हो, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपके पास जो सॉइल है इनऑर्गेनिक सॉइल है, कौन सी सॉइल है, इनऑर्गेनिक सॉइल है, इनऑर्गेनिक सॉइल है। तो इनऑर्गेनिक सॉइल के केस में एक सौ पाँच से लेकर के एक सौ दस डिग्री सेल्सियस होता है। ऑर्गेनिक सॉइल के केस में आपका होता है साठ डिग्री सेल्सियस। हमारे पास सॉइल है, सॉइल के पास ए, कुछ मान लीजिए कैल्शियम कंपोनेंट है और उसके अंदर जिप्सम भी है, उस केस में जो टेम्परेचर होता है एट्टी डिग्री सेल्सियस होता है। कितना होता है, एट्टी डिग्री सेल्सियस होता है। सवाल आए कि आपके वाटर कंटेंट डिटर्मिनेशन की कौन कौन सी मेथड होती है, तो ओवन ड्राइंग मेथड होती है, टॉर्सन बैलेंस मेथड होती है, पिक्नोमीटर मेथड होती है और sand replacement method, sand bath method होती है। Not sand replacement, sand bath method. It is very very important, confuse नहीं होना है। Oven drying method, torsion balance method, pycnometer method और sand bath method, these are the method जो आपको वाटर कंटेंट सॉइल का निकालने में हेल्प करती है। अगला क्वेश्चन पढ़ के बताना है आपको, ठीक है, अगला क्वेश्चन पढ़ के बताना है। Which of the following apparatus is used to measure the liquid limit of soil. Soil का लिक्विड लिमिट मेजर करने के लिए कौन सा अपरेटस यूज किया जाता है? Casagrande apparatus, pycnometer, ring and ball apparatus, इनमें से कोई नहीं। देखो लिक्विड लिमिट फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास दो अपरेटस होते हैं, एक हमारे पास कासा ग्रांडे अपरेटस होता है, दूसरा हमारे पास होता है कोन पेनिट्रेशन। क्या होता है? कोन पेनिट्रेशन। अब यहाँ पर कोई ऑप्शन में नहीं दिया है, सो आपका option number A correct answer होगा, option number A correct answer होगा। ये दोनों ही आंसर आप कमेंट करके बताओ, पिक्नोमीटर का कहाँ यूज होता है और रिंग एंड बाल अपरेटस कहाँ यूज होता है।
अगला क्वेश्चन है, which type of rollers are most effective for the compaction of sands. Sand को कंपैक्ट करने के लिए कौन सा रोलर मोस्ट इफेक्टिव होते हैं, कौन सा रोलर मोस्ट इफेक्टिव होते हैं ये आपको बताना है। Vibratory roller, vibratory roller sand के केस में होते हैं, तो वाइब्रेटरी रोलर क्या होता है, मोस्ट इफेक्टिव होते हैं जब कंपैक्शन करते हैं सैंड का, डायरेक्टली याद रखिए इसको, ठीक है। क्ले के कंपैक्शन के लिए कौन सा रोलर होता है, सैंड के कौन सा होता है, चीज़ जो आपको याद होनी चाहिए। A loose uniform sand with rounded grain, हमारे पास सैंड है, लूज यूनिफॉर्म सैंड है, उसके अंदर जो ग्रेन है, जो पार्टिकल वो राउंडेड है और इफेक्टिव ग्रेन साइज उनके zero point zero, zero point zero five centimetre है। इफेक्टिव ग्रेन साइज कितनी है, zero point zero five centimetre है। Coefficient of permeability of the sand आपको फाइंड आउट करना है। आपको पता है गाइज को एलन हैजन इक्वेशन क्या थी, एलन हैजन इक्वेशन आपको क्या थी, ठीक है, ये आपको पता होनी चाहिए। के बराबर क्या था, सी डी स्क्वायर होता था, कैपिटल डी आप रिप्रेजेंट करते थे, ऐसे सी डी टेन स्क्वायर होता था, इफेक्टिव साइज ऑफ पार्टिकल होता था ना, effective size of the grain या फिर effective size of the particle आप लिखते थे इसको। तो सी इंटू डी टेन का स्क्वायर हो जाएगा, सी इंटू डी टेन का स्क्वायर हो जाएगा। अब इसमें जो एक के होता है, के होता है coefficient of permeability centimetre per second के अंदर, सेंटीमीटर पर सेकंड के अंदर। जो डी टेन होता है इफेक्टिव साइज या फिर इफेक्टिव ग्रेन साइज होता है जो सेंटीमीटर के अंदर होता है। सी होता है कांस्टेंट जो कि अपन सौ लिखते हैं, क्या लेते हैं, सौ लेते हैं, ठीक है। तो के इज इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका, सी इंटू सी यानी सौ हो जाएगा, और जो ग्रेन साइज इफेक्टिव पार्टिकल कितना है, जीरो पॉइंट जीरो फाइव का स्क्वायर हो जाएगा। इसको फॉलो करेंगे तो आपका zero point two five centimetre per second आ जाएगा, यानी option number A correct answer आ जाएगा। फार्मूला इंपॉर्टेंट है कि according to Allen Hazen equation यानी कॉफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी कितना होता है, सी इंटू डी टेन का स्क्वायर होता है, सी इंटू डी टेन का स्क्वायर होता है। सी हमारा क्या होता है, कांस्टेंट होता है, डी टेन हमारा क्या होता है, इफेक्टिव ग्रेन साइज होता है। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, the strength of the soil mainly described by. Strength of soil किससे डिस्क्राइब की जाती है, tensile strength, torsional strength, shear strength और कंप्रेसिव स्ट्रेंथ। देखो स्ट्रेंथ ऑफ सॉइल मेनली उस पर डिस्क्राइब करेंगे जो बहुत बड़ा मेजर रोल प्ले करता है, जैसे कप, जो स्ट्रेंथ ऑफ, जो फियर स्ट्रेंथ होता है सॉइल का, सॉइल का जो फियर स्ट्रेंथ होता है गवर्न करता है bearing capacity of soil, stability of slope, earth pressure and retaining structure, ये सारे के सारे कंपोनेंट को। तो shear strength major important factor होता है स्ट्रेंथ के लिए। So C number correct answer होगा, C number. Question number 89 हमारे स्क्रीन पे है, ठीक है। Deflection can be controlled by using the appropriate. हमें डिफ्लेक्शन को कंट्रोल करना है तो डिफ्लेक्शन किससे कंट्रोल कर सकते हैं, aspect ratio, modular modular ratio, span upon depth ratio, water cement ratio.
आपको पता है कि इंडियन स्टैंडर्ड 456 2000 के अकॉर्डिंग आपको डिफ्लेक्शन को कंट्रोल करने के लिए कौन सा दिया जाता है, span to upon depth ratio दिया जाता है। Span upon depth ratio should not be greater than, किससे किससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। हमारे पास स्पान होते हैं तो अलग अलग बीम के लिए, जैसे कैंटिलीवर के लिए क्या होता है, स्पान अपान जो डेप्थ का रेशियो है ये कितना नहीं होना चाहिए, कैंटिलीवर बीम के केस में सात नहीं हो, सात से ज़्यादा ना हो, सिंपली सपोर्टेड केस में बीस से ज़्यादा ना हो, कंटिन्यूस केस में छब्बीस से ज़्यादा ना हो, ठीक है। यानी स्पान अपान डेप्थ का रेशियो इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। जो कैंटिलीवर बीम है, ये कैंटिलीवर बीम के लिए है, ये आपका सिंपली सपोर्टेड के लिए है, ये आपका कंटिन्यूस बीम के लिए है। इन तीनों को आपको ध्यान में रखना है। तो स्पान अपान डेप्थ रेशियो आ जाएगा, इंपॉर्टेंट है। ये कितने स्पान के लिए है, अप टू टेन मीटर के लिए, up to ten metre. Ten metre से ज़्यादा के लिए अपन क्या करते हैं, उसमें मल्टीप्लाई करते हैं टेन अपान स्पान का। चलिए आगे बढ़ते हैं। In the case of working stress method of design the design load is, working stress method के केस में जो डिजाइन लोड होता है क्या द कैरेक्टरिस्टिक्स लोड होता है, the characteristic load with appropriate partial safety factor, the characteristic load with appropriate factor of the greater of B and C. बताइए फटाफट भाई। In case of working stress method of design the design load is, क्या होता है design load? Working stress method case में जो डिजाइन लोड होता है कैरेक्टरिस्टिक्स लोड होता है, वही लिमिट स्टेट मेथड के केस में characteristic load into safety factor आ जाता है। सेफ्टी फैक्टर कितना लेते हैं आप लोग कमेंट करेंगे। तो ये दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर वर्किंग स्ट्रेस नहीं, डब्ल्यू एफ एम मेथड की बात हुई तो आपका आ जाएगा characteristic load, option number A correct answer होगा। हमारे स्क्रीन पे क्वेश्चन है, the minimum quantity of cement content needed in one metre cube of a reinforcement concrete is exposed to sea, sea weather condition in kilogram. Minimum quantity of cement content needed in one metre cube, minimum quantity of cement content कितना जरूरत पड़ेगी, ठीक है, वन मीटर क्यूब के कंडीशन में reinforce concrete which is exposed into sea water condition. देखो सिंपल सा क्वेश्चन है कि भैया मिनिमम क्वांटिटी ऑफ सीमेंट की बात कर रहा है एक मीटर क्यूब रेनफोर्समेंट कंक्रीट के वर्क में, और वो आपका जो वर्क हो रहा है exposed to sea weather condition. अब exposed to sea weather condition का मतलब वेरी सीवियर कंडीशन, कौन सी कंडीशन होगी, वेरी सीवियर कंडीशन होगी, ठीक है, कौन सी कंडीशन होगी, वेरी सीवियर कंडीशन होगी। अब वेरी सीवियर कंडीशन के अंदर जो ग्रेड ऑफ कंक्रीट होता है एम थर्टी फाइव होता है, एम थर्टी फाइव होता है। अब यहाँ पर जो सीमेंट होता है मिनिमम कितना होता है किलोग्राम पर मीटर क्यूब के अंदर, ये इम्पोर्टेंट है आपका तीन सौ चालीस होता है, और तीन सौ चालीस ऑप्शन में नहीं है, फिर तीन सौ पचास में आप टिक करोगे, तीन सौ पचास में टिक करोगे।
मान लीजिए आपका रीइंफोर्समेंट कंक्रीट वर्क कहीं हो रहा है और वहाँ पास वहाँ पास जो कंडीशन है expose to sea weather condition है, तो आपका वेरी वेरी सीवियर में आएगा। तो वेरी सीवियर केस में एम थर्टी फाइव ग्रेड लेते हैं और मिनिमम ग्रेड मिनिमम कंक्रीट की मात्रा कितनी होनी चाहिए, तीन सौ चालीस किलोग्राम पर मीटर क्यूब। तीन सौ चालीस आपके ऑप्शन में है, सो आपका आंसर तीन सौ पचास किलोग्राम पर मीटर क्यूब होगा। मान लीजिए माइल्ड के केस में पूछे तो माइल्ड के केस में अपना क्या होता है, एम ट्वेंटी होता है और यहाँ पर जो ज़रूरत पड़ती है तीन सौ, मिनिमम तीन सौ। मॉडरेट के केस में याद रख लेना, मॉडरेट के केस में आपका एम ट्वेंटी फाइव होता है और ये आपका तीन सौ होता है। कितना होता है भैया, तीन सौ होता है मिनिमम मिनिमम जो पेमेंट की रिक्वायरमेंट होती है। सीवियर के केस में क्या होता है भैया, एम थर्टी होता है और ये तीन सौ बीस होता है, ठीक है। वेरी सीवियर मैंने बता दिया, एक्सट्रीम कंडीशन कभी पूछ ले तो एक्सट्रीम में एम फोर्टी आपका होता है और यहाँ पर three sixty kilogram per metre cube minimum cement quantity की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगला स्क्रीन में नाइन्टी टू, फटाफट बढ़ के बताना इस क्वेश्चन का answer. The limiting depth of neutral axis of a beam having effective depth of चार सौ एम एम, और हमारे पास देखो इफेक्टिव डेप्थ कितना चार सौ एम एम है, हमारे पास जो आयरन है टू फिफ्टी है, तो लिमिटिंग डेप्थ आपको बताना है। अच्छा, आपने एक टेबल पढ़ी होगी grade of steel, grade of steel and X U upon D का, ये आपने टेबल पढ़ रखी होगी कि एफ ई टू फिफ्टी होता है, हमारे पास F E four one five होता है, हमारे पास एफ ई फाइव हंड्रेड होता है, इसके लिए जीरो पॉइंट फाइव थ्री होता है, जीरो पॉइंट फाइव थ्री होता है, जीरो पॉइंट फोर एट होता है, जीरो पॉइंट फोर सिक्स होता है। ये आपने पढ़ रखा होगा, ये आपने पहले से पढ़ रखा है, ठीक है। अब यहाँ पर टू फिफ्टी के लिए पूछ रहा है तो X U upon D is equal to zero point कितना है फाइव थ्री, तो एक्स यू हो जाएगा आपका zero point five three D. D कितना हमारे पास है two fifty into zero point five three. फटाफट करिए इसको। नहीं नहीं नहीं, अब डी डी क्या है, डेप्थ है ना, डेप्थ है सॉरी, तो चार सौ हो जाएगा। कितना हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा। एफ ई टू फिफ्टी के लिए zero point five three D होता है ना, X U equal to, तो डी कितना है चार सौ, तो zero point five three into चार सौ, इसको फॉलो करेंगे तो दो सौ बारह एम एम आएगा, दो सौ बारह M M. Option number A correct answer होगा। किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। Grade of steel F E two fifty के लिए जीरो पॉइंट फाइव थ्री होता है, फोर वन फाइव के लिए जीरो पॉइंट फोर एट होता है, फाइव हंड्रेड के लिए फोर सिक्स होता है। सो टू फिफ्टी के लिए अपना हो जाएगा zero point five three D, D चार सौ तो दो सौ बारह एम एम आ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पे है। In an RCC section of effective depth D, RCC section हमारे पास इफेक्टिव डेप्थ कितनी डी है। If vertical stirrups are provided to resist shear, हमने क्या किया, वर्टिकल स्टिरप्स प्रोवाइड किया शियर को रजिस्ट करने के लिए। Their maximum spacing Measured along the axis of the member as per I S four five six two thousand should not exceed. तो मैक्सिमम स्पेसिंग की बात करा वर्टिकल स्टिरप्स के केस में, तो आपको ये चीज़ पता है गाइज कि हमारे पास जो वर्टिकल स्टिरप्स होते हैं, for vertical stirrups, for vertical stirrups, vertical stirrup के केस में जो मैक्सिमम स्पेसिंग होती है, क्या होती है, मैक्सिमम स्पेसिंग होती है आपकी। ये मिनिमम किसका होता है भैया, मिनिमम हमारे पास zero point seventy five D और हमारे पास थ्री हंड्रेड एम एम, इन दोनों में जो मिनिमम होता है इसी को यूज़ करते हैं, इसी को यूज़ करते हैं वर्टिकल स्टिरप के केस में। तो थ्री हंड्रेड तो दिया है, तो zero point seventy five D यानी आपका सी नंबर करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, मिनिमम होता है zero point seventy five D और तीन सौ एम एम, इन दोनों में से जो मिनिमम वैल्यू होगी वो zero point seventy five D answer होगा। लेकिन मान लो आपके पास इंक्लाइंड स्टिरप का पूछ देता है, इंक्लाइंड का, इंक्लाइंड के केस में, सो इंक्लाइंड के केस में आप कौन सा आंसर टिक करोगे भाई, इंक्लाइंड के केस में जो आपका मैक्सिमम स्पेसिंग होता है should not be greater than minimum, किससे, डी और थ्री हंड्रेड एम एम, डी और थ्री हंड्रेड एम एम, ये पता होना चाहिए आपको। चलिए नाइन्टी फाइव वाला क्वेश्चन पढ़ लेते हैं फटाफट। In doubly reinforced section total reinforcement percentage of steel should not exceed. हमारे पास डबली रीइंफोर्स सेक्शन है तो total reinforcement of percentage of steel exceed नहीं करना चाहिए, मतलब डबली रीइंफोर्स सेक्शन के अंदर टोटल जो रीइंफोर्समेंट है वो ज़्यादा नहीं होना चाहिए, चार आठ छः दस, बताइए फटाफट। ये आपका आठ परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, है ना, टोटल आठ परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आठ एट परसेंट किसका होता है, eight percent of gross area, किसका होता है, ग्रॉस एरिया, यानी बी इंटू डी, है ना, eight percent of gross area. मुझे मैक्सिमम टेंसाइल रिइंफोर्समेंट कितना होता है तो चार परसेंट यानी zero point zero four B D आप लिख सकते हैं, ठीक है, zero point zero four B D लिख सकते हैं। मैक्सिमम कंप्रेशन रिइंफोर्समेंट तो आपका zero point zero four B into D यानी चार परसेंट होता है। तो ओवरऑल टोटल रिइंफोर्समेंट किससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो आठ परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आठ परसेंट ऑफ ग्रॉस एरिया, चार परसेंट ऑफ ग्रॉस एरिया, चार परसेंट ऑफ ग्रॉस एरिया, ये इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन पढ़ना आपकी स्क्रीन पे फटाफट। The final deflection due to the final deflection due to all load including the effect of temperature, creep and shrinkage and measured from as cost level of support of floor, roof and all other horizontal member should not exceed. Maximum deflection किससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, कास्ट लेवल पर, सिंपल सा बात है। कास्ट लेवल पर maximum deflection span upon two fifty से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, स्पान अपॉन टू फिफ्टी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मान लीजिए फिनिशिंग की बात करता हूँ तो स्पान अपॉन थ्री फिफ्टी हमारे पास होता है, स्पान अपॉन थ्री फिफ्टी और बीस एम एम, स्पान अपान 350 और 20 एम एम, इनमें से जो कम होता है उसको अपन इंक्लूड शामिल करते हैं, लेकिन कास्ट लेवल पे जब बात करते हैं तो स्पान अपान 250 की बात होती है, ठीक है। गाइज ये टेस्ट का पार्ट है तो मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, आप ये मत समझना कि सर एक्सप्लेन क्यों नहीं कर रहे हैं। मैं हर एक क्वेश्चन को बहुत ही डिटेल और बहुत ही डेप्थ में एक्सप्लेन कर सकता हूँ, सारी चीज़ों की फीलिंग आ जाएगी, लेकिन आपका एग्जाम कल है, सो टेस्ट कंटिन्यू नहीं हो पाया था, कुछ उसमें इशू आ रहा था टेक्निकल, इसलिए मैं ये रिकॉर्ड करके अपलोड कर रहा हूँ, ठीक है। इसमें ज़्यादा एक्सप्लेन अभी नहीं कर रहा हूँ, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, in reinforced and plain concrete footing, reinforced and plain concrete footing resting on soil, the thickness and the thickness at edge shall not be less than. हमारे पास कोई रेनफोर्स्ड प्लेन कंक्रीट की जो फुटिंग है सॉइल पे अपन रेस्ट करवा रहे हैं, तो जो हमारा एज होता है ना, the thickness at edge shall not be less than. देखो ये हमारे पास सॉइल के स्ट्रेटा होगा, ये हमारे पास सॉइल के स्ट्रेटा है, ठीक है। अब यहाँ पर आप फुटिंग बनाओगे तो जो ये आपका एज होता है, इस एज की बात कर रहा है, फिर इस तरीके से कुछ बनाते हैं आप, तो जो ये आपका एज होता है ना, इस एज, ये जो अपना एज होता है should not be less than 150 M M, 150 M M से कम नहीं होना चाहिए। फिर अपना ऊपर कॉलम आएगा, ये कॉलम आएगा, ठीक है। थोड़ा तिरछा बन रहा है, क्यों बन रहा है भाई तिरछा? ये अपना कॉलम हो जाएगा, ठीक है। ये क्या है, कॉलम हो जाएगा, ये आपका फुटिंग वाला पार्ट हो जाएगा, ठीक है, नीचे वाला फॉइल वाला पार्ट है। तो 150 एम एम से कम नहीं होना चाहिए, 150 एम एम से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो फिर नंबर 15 सेंटीमीटर पे टिक करोगे, है ना, 150 M M. Cantilever retaining wall can safely be used for height not more. Cantilever retaining wall use की जाती है, है ना। कैंटिलीवर रिटेनिंग वॉल कहाँ यूज करते हैं आप ही बताओ कमेंट करके, ठीक है। बहुत चीज़ें आपने पढ़ रखी हो। कैंटिलीवर जहाँ स्लोप क्या होता है, इक्वल होता है, वहाँ यूज करते हैं मेंटेन करने के लिए। तो हाइट किससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, छः सात मीटर होता है, छः से सात मीटर होगी तो बड़ी आराम से कर सकते हैं। छः सात मीटर से ज़्यादा होती है तब जाके इशू आता है, ठीक है। तो कौन से आंसर पे टिक करेंगे, छः मीटर पे, है ना। मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ जो रिटेनिंग स्ट्रक्चर होते हैं, हाइट जो छः मीटर से सात मीटर ही होती है, चीज़ को ध्यान रखना होगा। As per Indian standard four five five two thousand a column is said to be short column. हम किसी कॉलम को शॉर्ट कॉलम कह सकते हैं if ratio of effective length to the corresponding lateral strain. Effective length और लेटरल स्ट्रेन यानी स्लेंडरनेस रेशियो कितना होना चाहिए, less than बारह, more than twelve but less than eighteen, less than या equal to three, more than twelve. बताइए किसी भी कॉलम को आप शॉर्ट कॉलम कह सकते हैं यदि इफेक्टिव लेंथ और लेटरल डायमेंशन का जो रेशियो है क्या होना चाहिए, बारह से कम होना चाहिए, सिंपल सी बात है, बारह से कम होना चाहिए, लेस देन बारह होना चाहिए, उस कॉलम को अपन शॉर्ट कॉलम कह सकते हैं।
हमारा जो स्लेंडरनेस रेशियो होता है effective length upon lateral dimension, ठीक है। तो मान लीजिए तीन से बारह के बीच में है, तीन से बारह के बीच में, तो अपना कॉलम कौन सा कॉलम होता है, शार्ट कॉलम होता है। कौन सा कॉलम होता है, तीन से बारह के बीच में शार्ट कॉलम होता है। बारह से साठ के बीच में, बारह से साठ के बीच में हमारा है तो अपना कौन सा कॉलम होता है, लॉन्ग कॉलम होता है, लॉन्ग कॉलम है, ठीक है। और मान लीजिए तीन से कम है, तीन से क्या है, कम है, उसको अपन क्या कहते हैं, पेडेस्टाल कहते हैं। ये चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। इंडियन स्टैंडर्ड फोर फाइव सिक्स टू थाउजेंड के अकॉर्डिंग जो मैक्सिमम स्लेंडरनेस स्लेंडरनेस रेशियो होता है कॉलम का, वो साठ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, साठ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगेन रिपीट कर देता हूँ, शार्ट कॉलम कब कहते हैं, तीन से बारह के बीच में, बारह से साठ लॉन्ग कॉलम, तीन से कम पेडेस्टाल, साठ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए किसी भी कॉलम के केस में। तो लेस देन बारह रहेगा तो शार्ट कॉलम कहेंगे। ए नंबर पे टिक कर देना। In case of principal axis of a section, principal axis of section में आप चाहे मेजर प्रिंसिपल एक्सिस हो चाहे माइनर प्रिंसिपल एक्सिस हो, sum of moment of inertia is zero, difference of moment of inertia is zero, product of moment of inertia is zero, इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर कमेंट करके बताइए, इसका आंसर गाइज आप लोग कमेंट करके बताइए क्या होगा। सिंपल सा क्वेश्चन पूछा हुआ है, in case of principal axis of section the product of inertia, चाहे मेजर प्रिंसिपल हो चाहे मेजर माइनर प्रिंसिपल एक्सिस हो, वो कितना होता है, जीरो होना चाहिए। यानी product of moment of inertia कितना होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। सी नंबर होगा। Product of inertia associated with major and minor principal axis क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है। अच्छा, रेडियस ऑफ गायरेशन क्या होता है, अपन सब पता होगा ना, आई अपान ए, ज़्यादा डेप्थ में अपन नहीं जाएंगे यहाँ। ये क्या अपना होता है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन आई होता है, moment of inertia. The rate of change of shear force is equal to, rate of change of shear force किसके इक्वल होता है, the rate of change of shear force is equal to, rate of change of shear force is equal to यानी d V upon d x अपना डब्ल्यू के बराबर होता है। Rate of change of shear force is equal to होता है एट दैट पॉइंट, ऐसा कह सकते हैं rate of change of shear force at point is equal to load intensity, किसके बराबर होता है, लोड इंटेंसिटी के बराबर होता है। वहीं पास पूछा होता है rate of change of bending moment, यानी d M upon d x पूछा होता है। Rate of change of bending moment किसी भी पॉइंट पर शियर फोर्स के इक्वल होता है। देखो जिस पर्टिकुलर पॉइंट पर rate of change of shear force देख रहे हैं वो किसके इक्वल होगा, उस पॉइंट पर लोड इंटेंसिटी के बराबर होगा। Rate of change of bending moment किसी पॉइंट पर देख रहे हैं तो उस पॉइंट पर शियर फोर्स के इक्वल होगा। ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो क्या पूछा, rate of change of shear force, तो किसके बराबर हो जाएगा, intensity of loading, D number पे होगा, डी नंबर पे आप टिक करेंगे, है ना।
डी नंबर पे आप टिक करेंगे। तो गाइज आपकी क्लास एंड होती है, ठीक है। तो आपके जो पेंडिंग क्वेश्चन थे, मॉक टेस्ट फुल लेंथ वाला जो टू था, है ना, उसमें से हमने इवनिंग के अंदर सिक्सटी क्वेश्चन किए थे, कुछ क्वेश्चन लाइव में मॉर्निंग में किए, जो नहीं हो पाए थे अभी हम करवा दिए हैं। इन वीडियो को प्रॉपर आप देख लीजिए, ठीक है। अब कुछ भी नहीं करना है, कोई भी वीडियो देखने की आपको ज़रूरत नहीं है। आपके पास जो भी टाइम बचा हुआ है, कूल माइंड्स अपने शॉर्ट नोट्स को दो तीन घंटे में क्विकली ओवरऑल रिवीजन कर लीजिए और आप एग्ज़ाम देने जाइए, आपका एग्ज़ाम बहुत ही अच्छा जाएगा, ठीक है। बिल्कुल कूल माइंड से एग्ज़ाम देना है, ठीक है। आप जो पेपर देने जा रहे हो ना, जैसे आप यहाँ सौ में सत्तर, पचहत्तर, अस्सी, नब्बे तक क्वेश्चन कर पा रहे हो बहुत सारे स्टूडेंट्स, तो वहाँ गलती ना हो, इसलिए माइंड का कूल होना ज़रूरी है। मतलब आपको क्वेश्चन को प्रॉपर रीड करना है, क्वेश्चन को प्रॉपर रीड करना है, इसके बाद आंसर करना है, जल्दबाजी में आंसर नहीं करना है। टाइम आपके पास सफिशिएंट रहेगा, सौ क्वेश्चन रहने वाले हैं, ठीक है, तो अच्छे से करके आइएगा। तो आप सभी को बेस्ट विशेष। किसी को कोई प्रॉब्लम है, किसी को कोई क्वेरी होती है, ठीक है, exam centre, application, admit card कुछ भी, तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन पे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, उसको भी ज्वाइन कर लीजिए। आपके पास हमारा नंबर होगा, उस नंबर पे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आप सभी एग्जाम देने चाहिए बहुत ही अच्छे से। Okay, thank you so much, have a nice day. अब मिलते हैं कल। आप लोग क्या करिएगा, सभी लोग एग्जाम दीजिएगा और आपके जो क्वेश्चन आपको याद रहते हैं nine three four zero triple eight four two nine पे हमें व्हाट्सअप करिएगा और इसी का डिटेल एनालिसिस लेकर हम आएंगे, ठीक है। एग्जाम में आपके जो क्वेश्चन आए हुए हैं उनको डिटेल सोल्यूशन के साथ करवाएंगे, उसी सेशन में हम मिलेंगे। तब तक के लिए thank you so much, have a nice day. करिए अच्छे से।